जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि जैंग अब बड़ा हो गया है और वो प्रैक्टिस करते करते काफ़ी अच्छे से कुंग फू सीख गया है, लेकिन तभी अचानक उसके ऊपर कई सारे बैम्बू से हमला होने लगता है और वो सभी बैम्बू से अपने आइकॉनिक फाइटिंग स्टाइल को यूज़ करते हुए बचता है। असल में उसके ही कुछ क्लासमेट्स उस पर हमला कर रहे हैं और जैंग अब उनसे बचने की कोशिश करता है। असल में सॉन्ग इन सभी बच्चों की ट्रेनिंग कर रहा है और सॉन्ग ही जैंग पर हमला कर रहा है। जैंग इस ट्रेनिंग में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दे रहा है। क्लास के सभी बच्चे उस पर एक साथ हमला कर रहे हैं और जैंग उन सभी से बचने में कामयाब हो रहा है। लेकिन जब सभी एक साथ अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी का यूज़ करके जैंग पर हमला करते हैं तो जैंग अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को समन करने की कोशिश तो करता है, लेकिन फेल हो जाता है। हालाँकि वो तो उसकी किस्मत अच्छी होती है कि जिस पेड़ पर वो खड़ा था, वो पेड़ टूट जाता है, जिससे वो नीचे गिर जाता है और उनके अटैक से बच जाता है। जैंग काफ़ी उदास था, क्योंकि वो अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को यूज़ नहीं कर पाया था। बाकी बच्चे कहते हैं कि ये अभी भी उस लेवल पर नहीं पहुँचा है, जहाँ ये अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को अनलॉक कर पाए। हमने काफ़ी कोशिश की, लेकिन इसकी अनलॉक ही नहीं हो पा रही। सॉन्ग जैंग के पास आकर उसे सांत्वना देता है और कहता है कि अभी तो तुमने बहुत आगे जाना है, इस विफलता से निराश ना हो। जैंग कहता है कि मैंने अपने भाइयों को फिर निराश किया। और फिर सभी वापस जाने लगते हैं और जाते जाते बाकी बच्चे बातें करते हैं कि जैंग कुछ सालों से काफ़ी स्लो हो गया है, शायद उसका स्टेट ऑफ़ माइंड अभी ठीक नहीं है। अब वो लोग बातों बातों में पॉइजन का नाम लेते हैं और ये सुनकर उसको एक आइडिया आता है और सोचता है कि ये मैंने पहले क्यों नहीं सोचा। वो तुरंत वहीं कल्टीवेट करने बैठ जाता है। उसके आसपास का ऑरा जब बाकी लोग नोटिस करते हैं तो हैरान हो जाते हैं। वहीं इन सभी बच्चों के शीफू यानी मास्टर वहाँ आते हैं और वो जैंग को ऐसा करता देखते हैं। अब उसकी मेडिटेशन पूरी हो जाती है और सब खुश होते हुए जैंग की तरफ़ भागते हैं और कहते हैं कि अगर ये 36 दिनों तक ऐसे अपनी बॉडी को स्ट्रेट करे तो ज़रूर ये कामयाब होगा। वो उसके पास जाकर कहते हैं कि तुम सच में अच्छे हो। सभी बच्चे भी उसकी तारीफ़ करने लगते हैं और फिर शिवू वहाँ आकर कहते हैं कि मेरा खाना बनाना शायद कोई भूल गया है, यानी वो जैंग को ये ताना मारते हुए कहते हैं और आज सभी के खाने बनाने की ज़िम्मेदारी उसे दे देते हैं। अब जैंग फिर से प्रैक्टिस करने के लिए बैम्बू काटने लगता है, लेकिन तभी वहाँ कोई उस पर एक फ्रूट देकर मारता है। जैंग उससे बचने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम जो भी हो सामने आओ। असल में ये एक मंकी कर रहा था और मंकी उस पर अब बैम्बू भी फेंकने लगता है। जैंग उस मंकी को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऊपर पेड़ पर जाकर बैठ जाता है।
वहीं दूसरी तरफ़ हम जैंग के बचपन के दोस्त, जिसका नाम लिन है, उसको अपनी तलवार से पूरी की पूरी चट्टान को तोड़ते हुए देखते हैं। सभी बाकी डिसाइपल्स उसे काफ़ी इम्प्रेस थे, क्योंकि पाँच साल में ही वो हम सबसे आगे निकल गया है। इवन मास्टर्स भी इसकी काफ़ी तारीफ़ करते हैं और लिन काफ़ी जीनियस है। अब तभी वहाँ एक डिसाइपल आता है जो उसे चिढ़ाता है। वो लिन को लड़ाई की चुनौती देता है। इस लड़ाई को सब फैंग कहकर पुकारते हैं और लिन फैंग की चुनौती एक्सेप्ट कर लेता है। उन दोनों के बीच अब फाइट शुरू हो जाती है। दोनों ही बहुत अच्छे वॉरियर हैं, लेकिन एट लास्ट लिन फैंग की गर्दन पर तलवार रख देता है और तभी वहाँ मास्टर आ जाते हैं और फैंग को बचाते हैं और उसको समझाते हैं कि तुम्हें ऐसे नहीं लड़ना चाहिए। वो फिर फैंग के पास जाकर उसे मूर्ख कहकर डांटते हैं और कहते हैं कि लिन हाईली क्वालिफाइड है। फैंग शाओ के पास कुछ भी ऐसा नहीं है जिसे वो तुम्हें हरा सके। ये असल में मास्टर नहीं है, ये इनका सीनियर है जो मास्टर शिफू के कहने पर इन्हें ट्रेन करता है। अब हम जैंग और उसके दोस्त को देखते हैं जो जंगल में बैठकर खाना पका रहे थे। जैंग पूछता है कि हमें और कितना इंतज़ार करना होगा, जिस पर वो कहती है कि जब तक बड़ा दिन नहीं आ जाता हमें रुकना होगा। वो तुम्हारी प्रैक्टिस को काफ़ी दिनों से इंटरप्ट कर रहा है। जब तक मैं उसे सबक ना सिखा दूँ, मैं चुप बैठने वाली नहीं हूँ। अब जैंग ने जो खाना बनाया होता है वो उसे काफ़ी पसंद आता है और वो दोनों काफ़ी बातें करते हैं, जिसमें जब उसे लगता है कि जैंग दुखी है तो वो उससे उसका कारण पूछती है, जिस पर जैंग बताता है कि वो स्पिरिचुअल कल्टीवेशन नहीं कर पा रहा है। शायद वो स्पिरिचुअल कल्टीवेशन के लिए बना ही नहीं है। अब वो खाना खाने लगते हैं, लेकिन तभी वो ही मोंकी उनका खाना छीन लेता है और पेड़ पर चढ़ जाता है। लड़की को काफ़ी गुस्सा आता है और वो तुरंत उसे पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन बंदर उससे बच जाता है और बंदर जैंग का खाना भी उसे छीन लेता है। वो दोनों फिर मंकी का पीछा करने लगते हैं। बंदर पेड़ पर चढ़कर भागता जा रहा था और वो दोनों उसका पीछा करते हैं। लड़की अपनी उड़ने की ट्रिक से जैंग को लेकर उसकी तरफ़ तेज़ी से जाने लगती है, लेकिन फिर भी वो मंकी को नहीं पकड़ पा रही होती और फिर मंकी का पीछा करते करते वो एक बार तो गिर भी जाती है, लेकिन जब मंकी उनका मज़ाक उड़ाने लगता है तो लड़की फिर से उसका पीछा करने लगती है और लड़की एक खाई में उड़कर चली जाती है। जैंग उसे अकेला नहीं छोड़ सकता था, इसलिए वो भी खाई में उतरने लगता है। उतरते उतरते उसके हाथों से खून भी बहने लगता है और काफ़ी मुश्किलों के बाद वो खाई में उतर पाता है, लेकिन तभी उसे लड़की के चिल्लाने की आवाज़ आती है और आगे जाने पर वो उसको बेहोश हुआ पाता है।
अब जैसे ही वो उसके पास जाने लगता है, एक बहुत इमेंस ग्रेविटी प्रेशर उसे अपनी तरफ़ खींचने लगता है और उसके अंदर का वो क्रिस्टल भी ग्लो करने लगता है। वो जैसे तैसे करके आगे बढ़ता है और लड़की को जगाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वो पानी के अंदर कुछ हलचल महसूस करता है। वो मंकी भी बेहोश पड़ा था। जैंग पहले लड़की को उठाकर पेड़ के नीचे एक सेफ़ जगह पर रखता है और फिर मंकी को बचाने उसके पास जाने लगता है और उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसके अंदर से वो क्रिस्टल निकलता है और पानी में जाने लगता है। वो उसे रोकने की काफ़ी कोशिश करता है और क्रिस्टल को ज़ोर से पकड़ लेता है, लेकिन क्रिस्टल समेत वो भी पानी में चला जाता है। पानी के अंदर वो सांस भी नहीं ले पा रहा था, इसलिए वो सबसे पहले पानी के अंदर सांस वाली ट्रिक को एक्टिवेट करता है और फिर वहाँ क्रिस्टल को देखता है। वो क्रिस्टल एक खास तरह के पत्थर पर जाकर लग जाता है और वो बहुत सेक्रेड वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करने लगता है। वो क्रिस्टल और स्टिक अब जैंग के चारों तरफ़ घूमने लगती है और जैसे ही जैंग स्टिक को टच करता है, वो स्टिक और क्रिस्टल एक दूसरे से मिल जाते हैं। जैंग फिर उस स्टिक को पकड़ता है और क्रिस्टल का ऑरा उसके अंदर जाने लगता है और तभी वहाँ ब्लास्ट होता है, जिसके इफ़ेक्ट से जैंग के हाथ से स्टिक छूट जाती है और जैंग नीचे की तरफ़ गिरने लगता है और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।